को बैस्त तो 5 best stylish smartphone under 70,000 तो बही अगर आपका बज़िदा 70 दाल के बज़िद में आपके स्वांटस जाएं तो बॉढ़ी ये वीडियो सिर्फ आपके लिए वीडियों को बूरा देख़ना स्क्वड उसका बूर मद करना स्टार्ट करते है वीडियो है अनले मेरा इंट्रो तो हेलो वाँ मेरा नाम रॉबिन रॉबिन आउच्छ लाइए अन बॉक्सिंग आपका बहुत बहुत वागते यार मेरी चैन्पर के चैन्पिन नहा चाहिए को सब्सक्राइब वीडियो करते लाइक इंस्टाग्रा पे कलो फॉलो लिक को आपको डिस्क्रिप् पे गीमिंग करने है आप इसली नॉमली कर सकते हो प्लस भाई अगर आपने व्लॉगिंग करने है उसके असासाथ आपको कैमरे के रिलेटेड स्मार्ट्पों चाहिए तब भी आपके लिए बैस्ट दील हो सकता है सैंसेंग गलाक्सी अस्टोंटी प्लस विकल्स आपको 8K प्लस आपको एक नॉन चाहिए स्मार्ट्पी वीडियो ऑप्शन मिल जाता है बैक कैमरे में, फ्रंट चैमरे में आपको 4K उप्शन मिल जाता जो की बहुत तगड़ा होने वाला है अगर आपने सिनेमेडी शूड करना व्लॉगिंं करनी है ट्रावल व्लॉगिं करने है र अगर आपने अपने डॉकुमेंट, फोटो, वीडियो बगरे प्राइवेसी में रखने हैं आप एजली नॉर्मली रख सकते हो प्लस आपको एक नौन चानी स्मार्टफून मिल जाता है इंड इसका बजड़ भी बहुत ज्यादा सही है आपको 50,000 से लेके आपको 60,000 के स्मार्टफून चाहिए ठीक है प्लस इसके डिजाइन कलर वगारा भी सच में मुझे तो यार इसका लुक को बहुत पसंद है अभी बात करते इसके में स्पैस्विकेशन की मैं आपको डीपली थोड़ा सा बता देता हूं तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.7 इंच डैनमिक इस रिंडे लाएं प्लस 20 ब्लस बीज बातों को सब कुछ देखने को मिल जाई कैमरे की बातों को ने घॉलास इसव्रेफ कर सकती हो तो अब इकाचाल शना से लेके साट अजार के बज़र में मिल जाता है तो बही अगर आपने जाना Samsung Galaxy S40 Plus के और ये smartphone भी आपके लिए perfect deal हो सकता है अभी आगे बात करते है number 4 की number 4 की बात करूँ या number 4 पर मैंने रखा iPhone 11 को तो यार कर सकते हो प्लस अगर आपको camera के related भी smartphone चाहिए आपके लिए perfect deal हो सकता है आपके लिए best deal हो सकता है प्लस मैं आपको बताना चाहता हूँ आपको back camera में फोर्ट के option मिल जाता है जो कि इस smartphone का plus point आ जाता है बट इसके minus point की भी बात कर ले तबी इसके minus point की सिर्फ इसकी battery देखने को मिलता है जो कि सच्च में जल्दी खत्म हो जागी अगर आपने high graphic पर gaming करने है जब अगर आपने cinematic वहरा shoot करना ठीक है तो इसकी battery थोड़ी से कम मिल जाते है वैसे overall देखा जाए यह smartphone आपको पूरा लॉडड़ी मिल जाता है अगर आपने long time beta smartphone को रखना है आप इजली नॉर्मली रख सकते हूं मैं आपको main specification बता देता हूं डीप ली ठीक है तो यह display की बातों को 6.1 इच लिको रूटीन या आप उसके और जा सकते हूं बैटरी की बातों को 3110 mh की बैटरी मिल जाते है वालेस चार्जिंग स्पोर्ड करता है camera की बात करूँ आपको dual camera मिल जाता है 12MP प्लस 12MP selfie की बात को 12MP selfie मिल जाते है selfie में भी आप 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो प्राइज की बात करूँ इसका जो 64GB वेड़ है वो आपको 50,000 के बज़र में मिल जागा जो 128GB वेड़ है वो आपको 58,000 के बज़र में मिल जागा जो 256GB वेड़ है मिल जाता है अब यह आगे बात करते हैं नमब थ्री की बात कर रही है नमब थ्री पर मैंने रखा प्रसासर देखने को मिल जाता है जो कि आपको स्नाप्डागन 8888 देखने को मिल जाता है जो कि 5 अब जाता है यह ब्लू कर में बहुत सूड करता है मैं में स्पेसिफिकेशन आपको बता देता हूं तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.81 इच एमुलेड डिस्प्ले मिल जाती है जो की 120 रेफ्रेश्ट के साथ आती है तो यह 120 रेफ्रेश्ट सच्छे में मैंटर करता है ठीक है और सैसर की बातों को स्नाफडगन ट्रिपल एड देखने को मिल जाता है जो की फार्वन अनुमेटर टेकनोलजी के साथ बेस्ट तो इस की बात करूं यह दो विंट में देखने को मिलेगा एट जीबी 12 जीबी जो भी लेना जाए तो आप ले सकते हो बैटरी की बात करू आपक से सेलफी देखने को मिल जाती है तो यार में स्पेस्टिकेशन में आपको MI 11 के भी बता दी है अगर आपने स्मार्टफून के आप इस स्मार्टफून के और भी जा सकते हो लेकिन जो मैं आगे फून बताऊं को इससे भी पूरे लूडड़ होने वाले हैं अभी आग को तो प्यार हैं प्लस भाई इसका प्रसाइसर उससे भी तगड़ा है ठीक है आपको A40 बॉनिक चिपसेट देखने को मिल जाता है जो कि व्लॉगिंग करने है अगर आपने व्लॉगिंग करने है तो इसकी बैटरी जल्दी ख़तो मुझे की जो की सच है मैं जूट नहीं ब इसकी बता देता हूं तो यहां डिस्प्ले की बातों को 5.4 इंचर सुपर्ट डिस्प्ले मिल जाती है जो की OLED डिस्प्ले प्रसाइसर की बात करूं आपको A40 बॉनिक चिपसेट देखते हो मिल जाता है स्टोरेज की बात करूं तीन वीड़ में आता है जो भी लेना जाता ह आपको 2227 MS की बेंटरी मिल जाते है प्लस 20 वार्ट डी ओर का फार्याज जर्वारलेस चार्जिंग भी स्पोर्ट करता है कैमरे की बात करूं आपको डूब कैमरा मिल जाता है 12 MP प्लस 12 MP 4K option मेल जाता है बैक कैमरे में फ्रेंट चैमरे में आपको 4K option मेल जाता है selfie आपको 12 MP इक्सल के साथ देखने को मिलेगी तो यहार में स्पेस्फिकेशन में आपको बता दिया आईफून 12 मिनी गे मैं आपको रिपीट कर देना जाता हूं भी अगर आपको एक हैंडी स्मार्टफून चाहिए तब आपके लिए बेस्ट दील हो सकती है ठीक है अब आगे बात करते ह आगे बात के लिए देखने को मिलता है ठीक है इसका केरशन चाहिए तब आपको एक प्रनेशन चाला होने वाला है साथिक का को एक पावफून यो जाता है तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.67 इच सुपर एमलर डिस्प्ले मिल जाती है जो कि 90 रिफ्रेश्ट के साथ आती है पर साइसर की बातों को स्नेप्रेगन 865 प्लस देखने को मिल जाता है जो कि सच में बहुत अगर अगर आपने हाई ग्राफिक पर गेमिंग करनी है आप इसल इंड कामरा एंट सेल्फृ आपको सेम देखने को मिलगी बीकास आपको फ्लिप कैमरा देखने को मिलता है प्राइस की आक की बात कर आपको चुन Suze Zenfone 7 Pro देखने को मिल जाता है, तो यार, main specification में आपको Suze Zenfone 7 Pro के भी बतादे है, इसको number one पर रखने का एक reason है, because आपको 8K वीडियो option मिल जाता है, जो की सच में matter करता है, सतर सार के बजले में आपको किसी camera में 8K option नहीं मिलता है, इसमें तो आपको selfie भी मतलब 8K मिल जाती है, and back camera भी आपको 8K option नहीं मिल जाता है, ठीक है, plus stylish design है, design वगार अभी बहुत जादा सही है, तो यार, अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है, करतम, अगर आपको मेरी र तेंक यू